लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें साथी नोटिफिकेशन के लिए बैल आइकन दबाना ना भूलें कोरोना वाइरस का कहर इस समय दुनिया भर के साथ भारत में भी पैर पसारने लगा है चीन से उपजे इस खतरनाक वाइरस के कारण भारत में भी एक व्यक्ति की म्रत्यू हो गई है इसी बीच कोरोना वाइरस के बढ़ते हुए प्रकोप को देखते हुए हर राज्य की सरकार कोई न कोई प्रबंध करते हुए नजर आ रही है बता दें कि कोरोना वाइरस को दुनिया भर में महामारी घोशित किया जा चुका है बहराल इसी बीच बता दें कि देश की राजधानी दिल्ली में इस खतरनाक महामारी से बचने के लिए केजरीवाल सरकार ने सक्त कदम उठाया है जानकारी के मताबिक दिल्ली सरकार ने एक बड़ा फैसला लेते हुए सभी सिनेमा घरों, स्कूलों, कोलेजों को 31 मार्च तक बंद करने का आदेश जारी किया है हाला कि यह भी बताने कि जहां पर इक्षाय चल रही हैं वहां यह आदेश लागू नहीं होंगे बतादें कि दिल्ली में कोरोना वाइरस से संक्रमित मरीजों की संख्या 6 हो चुकी है जिसके कारण दिल्ली सरकार ने कोरोना वाइरस को महामारी घोशित कर दिया है साथ ही केजरिवाल सरकार ने कोरोना से संक्रमित मरीजों के इलाज के लिए व्यापक तैयारियां शुरू कर दी है मुख्यमंत्री केजरिवाल ने इसके लावा सभी सारवजनिक स्थानों, सरकारी और प्राइवेट दफ्तर, दुकाने, मौल आदी को रोजाना सैनिटाइज करने के आदेश भी जारी किये है